नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama T V पर। मैं पूनम आपके साथ।
बॉलीवुड एक्टर इमरान खान बीते आठ साल से इंडस्ट्री से गायब हैं। हालांकि हाल ही में उन्होंने सोशल मीडिया पर कमबैक किया है। यहाँ वे अपनी फिल्मों और पर्सनल लाइफ से जुड़े किस्से, कहानियाँ शेयर करते रहते हैं। इसी सिलसिले में शुक्रवार को इमरान ने अपनी आखिरी बॉलीवुड फिल्म कट्टी-बट्टी के बारे में बात की। उन्होंने फिल्म से जुड़ी कुछ फोटो शेयर करते हुए बताया कि इसकी शूटिंग के दौरान उन्हें कभी अंदाजा नहीं था कि वे आखिरी बार कैमरा फेस कर रहे हैं। इमरान ने बताया कि इस फिल्म की शूटिंग के दौरान उनके ऊपर बहुत प्रेशर था। वो एक हिट फिल्म देना चाहते थे क्योंकि उनकी पिछली कुछ फिल्में बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी। फिल्म की शूटिंग से जुड़ी कई तस्वीरें शेयर करते हुए इमरान ने लिखा, जैसे जैसे मैं कट्टी-बट्टी के बारे में पोस्ट करने के करीब जा रहा हूं, मैं अपने पैर पीछे खींच रहा हूं। जब हमने इस फिल्म की शूटिंग शुरू की थी तो मुझे नहीं पता था कि आखिरी मौका होगा जब मैं कैमरा फेस कर रहा हूं। मुझे पता था कि मेरी आखिरी फिल्म को रिलीज हुए दो साल हो गए थे। मेरे ऊपर एक सफल फिल्म देने का बहुत बड़ा प्रेशर था। इमरान ने आगे बताया, हमारा पहला शेड्यूल पुणे की फ्लेम यूनिवर्सिटी में था। वहां के स्टूडेंट्स और फैकल्टी ने हमारा ज़बरदस्त स्वागत किया। उन्होंने हमें शूट के लिए पूरा कैंपस यूज़ करने की आज़ादी दी थी। सेट पर कास्ट से केमिस्ट्री बिल्डअप करना भी मज़ेदार था। मुझे याद है कि इस फिल्म की कास्ट और क्रू बहुत ही कमाल की थी। डायरेक्टर निखिल अडानी हो, कंगना रनौत हो या फिर मिथिला पालकर, सभी ने मुझे खूब इम्प्रेस किया।
इसी के साथ बने रहे Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।